बात कर लेते हैं विस्सार से खबरों की सबसे पहले बड़ी खबर आपको बता दे कॉंग्रिस आज देश व्यापी प्रदर्शन कर रही है E.D. के खिलाफ देश भर में कॉंग्रिस की तरफ से प्रदर्शन किया जा रहा है E.D. दफतर का इस दोरान कॉंग्रिस के कारेकरता नेता और पदादिकारी घेराफ करेंगे Hindenburg रिपोर्ट पर चुपी पर जवाब मागा जाएगा तो ये बड़ी खबर आपको बता दे बड़ी खबर बड़ी जानकारी कॉंग्रिस आज देश भर में देश व्यापी प्रदर्शन कर रही है E.D. के खिलाफ देश भर में कॉंग्रिस की तरफ से प्रदर्शन किया जा रहा है E.D. दफतर का इस दोरान कॉंग्रिस के कारेकरता नेता और पदादिकारी घेराफ करेंगे हिंडोंबर्ग रिपोर्ट पर चुप्पी का जवाब मागा जाएगा तो जिस तरह से E.D. पार बार कॉंग्रिस ये कहकर निशाना साती है कि E.D. सरकारी एजिंसी है BJP की प्राइवेट एजिंसी बन गई है इसी को देखते हुए लगातार कॉंग्रिस E.D. पर हमलावर नजर आती है कॉंग्रिस का देश व्यापी प्रदर्शन आज है E.D. के खिलाब देश भर में कॉंग्रिस प्रदर्शन कर रही है E.D. दफ्तर का इस दौरान कॉंग्रिस के कारिकरता नेता और पजिदिकारी घेराफ करेंगे हिंडनबर्ग रिपोर्ट पर चुप्पी पर जवाब मांगा जाएगा जादा जो अनकारी के लिए सीधा रूप कर लेते हैं धेरादुन से समधाता धनराज गर्ग का धनराज जिस तरह से कॉंग्रिस ने आज E.D. के खिलाफ देश व्यापी आंदोलन बुलाया है आज धेरादुन में किस तरह से प्रदर्शन देखने को मिल रहा है कब E.D. दफ्तर का घेराफ किया जाएगा धनराज प्रदर्शन में कि खिलां अ ऊंका लोगर्ति वे से इस तरही है कि आपे हैं देशा कि देश के अंतर बड़े लामें नेता है गाया तो खेया गया था तो खेया है तो खेया तो फेलिकुल घंडा जिस तरह रहा है विधानसभा का मौनसून सत्र भी चल रहा है वहां सदन में भी जमकर कॉंग्रिस जो है अपने तीखे तीरों से बीजेपी को घेर रही है वहीं दूसरी तरफ यहां धेरा दुन में बड़ा प्रदर्शन किया जा रहा है बड़े बड़े दिगज नेता मौजूद है आप मौ मौज ग्षाल्वा लगाके वहा है मौज़ आखी हो양ी हरी जो राजिय है वो घेर रही है वहीडिक कही है वो यह वह से लोग इसकी दिग्रिक कर दो नेता करें दो गुष्यम्टेश करेंगी नेता प्याप प्र बास करें लान के ताम कर दो पास को पास में थे जोस्की है क् बोगी जटैनि सर्कार में ज़से में ज़ए कि यहां जरी विजिए पर स्वाहिवेशन दाई में दूदर ने जाक्राइब एसमिए हैं ज़ाइड सेडम ने ज़ाज भा सबसका है, जहांपर री पर अंगरस के सभी जगाये जो है, इंडी का और सरकार का मिल्क सकार में गिरोग कर रहें, और तो गुरा दूम में आपने जिकार संगट हैं को है, इस पर करेंगे ते गरोग कर दा है, हमारा सरकार पर ये चैतान है, इस सरकार का दबाव लाग बना जाए, ज़िए लिगानिक सर्काइं का गुर्पोर भ्यांग जिया जाए, यदि को दोस्तों हो, इस पर कारवई कीजा है, लेकिन केवल और सबसकों दबाने के लिए, जो आदमी जिजेग को जोईन गरने, उस पर काव मुल्क कर जेजा है, इस सरकार के लिए ज़िए लिए ज़िए को लेकर हमेशा ही कॉंग्रस बीजेपी पर हमलावर रही है, इडी को बीजेपी की एजिंसी बीजेपी कहती है, और ऐसे में हिंडनबर्ग रिपोर्ट हो या अडानी अम्बानी का मुद्दा हो, कॉंग्रस हमेशा से हमलावर रही है, क्या माना जाए, आगे जिस तरह से उत्राखन में निकाय चुनाव होने है, के दानात में उक्चुनाव होना है, क्या ये बड़ा म इस तरह से हमार से लिपाराा, क्या मैं रही है, तो इस तरह से हमेशा से एक कॉंग्रस करेंड़ा कि इस से लिफराइग से थिफरालों के मुद्दा रही है, और इस तरह से किस ने केण से ऊफ़ुष पलग रही है? चैनल के परकू और किनिनकों अर्सावेस शाइए घूंभॉ MP सुम्हां बोल म conscious स्कारी नीश्टा अजय है बाले की अने दिताओे है उसक्राइल को मिढू एक इत्राइल को को याष्च किर्ट earlier। तो सिंसार का की सम्तार हुए आटिसार ना के से रिजाव मैं और को न Pretप होगी उभल लॉपे निसे आट करामें की दो से रिजाद this the दूपर यही बज़ा है कि हिंदनबर्ग रिपोर्ट पर चुपी को लेकर E.D. का आज घेराफ किया जा रहा है धनराजा बने रहेगा जैपूर और दिली भी अपने दर्शकों को लिये चलते हैं जैपूर से हमारे साथ कुलदीब जूर चुके हैं वहीं दिली से हमारे साथ अजेव जूर चुके हैं कुलदीब आपके पास आना चाहोँगे जुस्तरा से E.D. के खिलाफ आज कांगर्स ने मोर्चक खोल दिया है किस तरह से ईजी दफ्तर का घिराफ किस तरह से क्या कुछ तैयारिया अब सिंखाचे लिवास, अधीश चौधरी और तमाम विधायक जो कांग्रेस के मुकिश भाकर हो इन तमाम विधायकों के साथ मंच पर आचीन है और अपने तमाम कार्यकरताओं को लेकर एडी का घिराव करने के लिए पहुंच चुके हैं और फिलाल एडी रफ्तर के बार प कोशिश की जा रही कूकि राजास्तान वो स्टेट है जहाँ पर इस्टेट में भी बीडेपी है और सेंटल में भी बीजे पी है अब कॉंग्रिस कहीं न कहीं इस पूरे मामले को लेखर उगर न दरा रही है जिस पर खुद सचीन पाइलेट जो कॉंग्रिस के गडिश देता है वो कोई इजी के खिलाब कॉंग्रिस ने मोर्चा बंदी पूरी तरह से शुरू कर दिये अजय अगर बात करें दिल्ली की क्योंकि देश भर में देश व्यापी प्रदर्शन आज कॉंग्रिस कर रही है ED का घिराफ करने की कोशिश की जा रहे है दिली की अगर स्थिती की बात करें क्या कुछ दिली में स्थिती उनको पैसा दिया जा रहा है आखिर का जो बीचेपी उसमें जान नहीं कर रही है वहीं बता दे कि महनाई को लेकर के भी बेरोट्याई को लेकर दिली के जंदबन या एक तरुवन साथ अपका है कि अगर ऐसा है तो यह बात कही है कि आखिर का जेसीपी मांग को लेकर के वीचेपी को पीचाट रही है तो कि जो गठिद की है जो कमेर्टी बनेगी वो बीचेपी के ही कारगता हुए वो ही उनके चेर्मेन होंगे लेकिन काउनिस के जो इंड़ा गडवन नम्न सभी ने इवाज कही थी लेकि सवाल यह है कि बीचेपी कहने कहीं जो मोदी है मोदी लगातर कहने है अडानी अमानी को फाइदा पुटाने का काम करती है ना कि देश की चंता को जो मोदी लगातर को इंड़ानी को फाइदा पुटाने का अडानी अम्बानी का मसला हो इसको लेकर कॉंग्रेस हमेशा से भारतिय जंता पार्टी पर हमलावर रही है आँगे आपके पास एक बार धनराच का रुख कर लेते हैं धनराच जिस तरह से आप धेरादुन में उसी जगह पर मौजूद है जहाँ पर कॉंग्रिस प्रदर्शन कर रही है धनराच अगर सुरक्षा विवस्था की बात करें किस तरह से सुरक्षा विवस्था बिलकुल यारी हिंडनबर्ग रिपोर्ट पर चुक्पी को लेकर कॉंग्रिस आज एडी से जबाब माग रही है इसी कड़ी में कॉंग्रिस ने आज देश व्यापी प्रदर्शन का आवान किया है और देश भर में अलग लग जगाहों पर कॉंग्रिस के कारेकरता नेत और पददिकारी एडी कार्याले का घेराफ कर रहे है धन्राज आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, कुल्दीप आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया और अजय आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी के ले यहां रुखेंगे एक छोटे से ब्रेक लिए जल्द वापस लॉटिंग कही जाईएगा नहीं ब्रेके बाद एक बाद फिर से आप सभी का स्वाकत है खपरों में आगे पड़ते हैं बात जारकन की कर लेते हैं जारकन में इन दिनों चंपाई सोरेन होट टॉपिक बने हुए है राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन पूरी तरह से बगावत पर उतर आये है कोल्हान टाइकर के नाम से मशूर चंपाई सोरेन अब मज़दार में फसे दिखाई दे रहे हैं उन्होंने लंगे समय से दूरी बना ली है और अपने समर्थकों के साथ मिलकर नई पार्टी बनाने का एलान किया है नई अध्याय को गाड़ने निकले चंपाई सोरेन राज कोऑब कराने हाई कमानने भी हरी जण्डी दे दी है लेकिन सूतरों से मिली जानकारी के अनुसार सोरेन को कद के हिसाब से पद देने की तयारी हाई कमान कर रही है जादा जानकारी के लिए सीधा रुख कर लेते हैं अजय कुमार पांचे का अजय जिस तरह से चमपई सोरेन को लेकर लगातार चर्चाओं के बाजार गर्म थे फिर बीते दिन खबर आई कि चमपई सोरेन ने नई पार्टी बनाने का एलान कर दिया है अजय को लिए जानकारी आई जानकारी आई लगातार चमपई सोरेन जारक्षिक नाजमीतिक बढ़े हुए और जिस परकासे वह बिली शलटनी के बार वह अपका नई पार्टी का अपनी समस्तकों के साथ नई पालिटिक आलान के ते लिए तरुप से जहारकर लुक्ती मोच् कुछ ने पिरादे लिए लिए कि तमाम कवाईडों के बीश में जारक्र निसी मोचा की कारीकारी अपने को खुझ से अलग जारक्षिक नाई जो है वो रही है तो यसी तुरुप से मुझे लगता है कि इस परकार से चमपई सोरेन अपने को खुझ से अलग या वैसे मीज कि अभी तक जेमिम सुनों ने इस्तिफा नहीं दिया कि अभी भी समय ले रहे हैं कुछ सोचने समझने का कि अभी इसमें सीवी बात है कि आज वो अपने अपने बिदान सराज शेतर जो है अपने समर्तकों के साथ बैठ्षक की लंबे अपने देखावी काफी संख्या में वहां जो उनके समर्तक मौजिद रहे हैं और समर्तकों के राइट से ही वह अपनी नई पार्टी का आइलान वह हञे हैं और आप कोहलान के छेतर में जहां उनकी मजहूद पकल है वुईसी चांपयस वरल भड़े राज्मियतिक पाँट के से चरियों का बहुत बाह्द लंबा समय रहा और कोहलान में रहा है ति मुझी तो उनकी जो कोहलान जेत्र में पांच सुटे हैं उनकी पकल ह पूरी तरह से चंपा ही सोरेन नाता तोड़ा, दूसरी तरह जो उनका शेत्र है क्योंकि बड़े आदिवासी चेहरा हैं, कोलान का, कोलान टाइगर भी उन्हें कहा जाता है, वहां अब वो पूरी तरह से डटे हुए नजर आ रहे हैं, जंता से मुलाकात करे हैं, जंता के बी दानसबा चुनाव को देखते हुए अभी से कमर कसली है? जनता से मिल रहे हैं जनता से जनता संपर्क कर रहे हैं हाला कि उसका कितना फायदा उने होता है वो वक्त बताएगा अजय बहुत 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 शुक्रिया जानकारी के लिए इसी के साथ इस बुलिचन में फिलाल के लिए सिफ इतना ही खबरों का सुलसला जारी रहेगा बनी रहे हमारे साथ